विक ये शिरुवात में 11 बोलती है कि अब इनोवा के साथ उसका बहुत अच्छा चल रहा है और उन्होंने इन छुटियों में ली और इनोवा के साथ बहुत अच्छा टाइम स्पेंड किया और वो बीच पर गूमने गए बट अब उसका हाई स्कूल कंप्लीट हो गया है और उसे एक ग्रेजुएशन करने के लिए कॉलिच चुनना है हावर्ड या ब्रुकलीन तबी नौवा उसे बोलता है कि अगर तुम हावर्ड आती हो तो हम दोनों काफी अच्छा टाइम स्पेंड करेंगे इसलिए इलेवन काफी खुश होती है तबी उसे बता चलता है कि उनका बीच वाला हाउस बिकने वाला है तबी वो लोग अपना अपना समान समीटने के लिए उस गर में जाते हैं तबी ली भी बहुत कुश होता है वो रिचल से बोलता है हम अपनी बढ़ाई के साथ साथ अपना लोंग रिलेशनशिप भी रेडी रखेंगे अब वो सब लोग काफी अपसेट होते हैं क्योंकि उनका वो बीच वाला घर पिक रहा होता है तबी 11 को को और लाता है वो पूशता है तुमने क्या क्या डिसाइड किया वो बोलती है मैं तुम्हें कुछ दिन रुक के बताती हूँ तबी वो इनुवा को बताती है कि मैंने हावरड सेलेक्ट कर लिया है ये बात जब ली को पता चलती है तो वो वहां से अपसेट हो कर चला जाता है फिर 11 बोलती है अगर मेरा ब्रुकलीन में नहीं हुआ तो इसमें मेरी क्या गलती है और मैं इनोवा के साथ वहां जाना चाहती हूँ और ये समय हम एक साथ बिताएंगे और कुछ अच्छी यादे एकठा करेंगे फिर वो दोनों अपनी लिश्ट को पुरा करने लगते हैं और उसमें काफी सारे अचीवमेंट होते हैं तभी अगले सीन में हम देखते हैं कि इलेवन को पैसों की जरूरत होती है और वो एक शौक पर काम करती है तभी वहां पर हावर्ड भी आया होता है और हावर्ड ने इलेवन को किस किया होता है इसलिए वो इनोवा को बसंद नहीं आता तबी उन दोनों की फाइट हो जाती है और हावर्ड इनोवा पर बंच कर देता है फिर इनोवा वहां से जाने लगता है और इलेवन उसे मनाने जाती है और इनोवा बोलता है मैंने पहले ही बोला था अगर हावर्ड हमारे बीच आया तो मैं यहां नहीं रुकूंगा तभी हम देखते हैं हावर्ड 11 को प्रॉपोस करता है और 11 बोलती है तुम यहां से चले जाओ दूसरी दरफ हम देखते हैं कि इनोमा 11 को फिर से पार्टी देना चाता है लेकिन वो ली के साथ टाइम स्पेंड कर रही होती है तभी वो 11 को बोलती है कि मैं चलती ही आ जाओंगी और फिर वो वहां से चली जाती है तभी उसे पता चलता है कि उसके डेड़ की एक करल फ्रेंड भी है जिसका नाम एनहंडा है वो उसे एकसेप नहीं कर पाती क्योंकि उसकी इनुवा के साथ नहीं बन रही होती और उसका उसके डेड़ के साथ जगड़ा हो जाता है वो बोलती है ये मेरे मौम की जगए ले रही है तभी 11 के डेड़ बोलते है मेरी भी अपनी जिंदगी है मैं अपनी मर्जी से जी सकता हूँ 11 अपने डेड़ को बोलती है कि तुम्हें सिर्फ अपनी बढ़ी है तभी दूसरी तरफ हम देखते है कि इनुवा 11 को फिर से मना लेता है तभी 11 ये सारी बात अपने फ्रेंड ली को बताती है वो बोलता है ठीक है तुम आज की पार्टी में आ रही हो दूसरी तरफ इनुवा को पता चलता है कि उसका ब्रू क्लीन में भी अड्मिशन हो गया था लेकिन वो हावर्ड मेरे लिए आ रही है तभी वो उसे छोड़ कर फिर से चला जाता है फिर वो इलेमन से मिलने के लिए जाता है और उसे बोलता है तुम ये सब मेरे लिए मत छोड़ो तुम ऐसा कर रही हो तो मैं तुम से अभी ब्रेक अप कर रहा हूँ इसी बात को लेकर उन दोनों का ब्रेक अप हो जाता है और 11 काफी जाता दुखी हो जाती है तभी हम दूसरी तरफ देखते हैं कि ली 11 का वेट कर रहा होता है वो उसके पास जाती है और ली को अपनी समझ से बताने लगती है तभी ली बोलता है मुझे तुम्हारे से कोई मतलब नहीं तभी 11 उसे डांट देती है ली से जाकर ब्रेक अप कर लेती है वो बोलती है अगर 11 और इनोवा एक साथ नहीं रह सकते तो हम तो बहुत दूर के रहने वाले हैं और हमें अपनी लग स्टोरी यहीं खतम कर लेनी चाहिए तभी वो दोनों ब्रेक अप कर लेते हैं अगले सीन में हम देखते हैं कि 11 अपने डेड के पास जाकर उसे सोरी बोलती है तभी ली की आन टाकर उसे बोलती है कि तुम्हें अपना ड्रीम फूलो करना चाहिए तभी 11 अपना ड्रीम पूरा करने के लिए गेमिंग सॉप्टवेर कंपनी में एड्मिशन लेती है और अब 11 की ली के साथ भी काफी अच्छी बन रही होती है और अब वो लोग अपना ड्रीम पूरा करने के लिए अपने अपने गोली जाने वाले होते हैं तभी हम देखते हैं कि 11 ली को एक लाश्ट बार गुडबाई बोलने के लिए आती है और वो ली से बोलती है कि तुम काफी कुछ कर सकते हो और जो हम दोनों की दोस्ती है वो कभी नहीं तूटेगी तभी उन्हें पता चलता है कि उनका बीच वाला हाउस नहीं बिक रहा होता और 11 का अब इंटर्विव होता है और वो इंटर्विव में पास हो गई होती है 11 ये बात इनोवा को बताना चाहती है लेकिन इनोवा के साथ उसका ब्रेक अप हो चुका है तभी हम देखते हैं कि इस बात को 6 साल हो चुके होते हैं और अब ली का बिक रेजुएशन पूरा हो गया है और वो 11 के पास वापिस आ गया होता है और अब रीचल और ली दोनों शादी करने वाले होते हैं तभी उनकी नजर किसिंग बूत पर बढ़ती है किसिंग बूत को देखकर 11 को इनवा की याद आ जाती है लेकिन इनवा उसके सामने खड़ा होता है अब उन दोनों का ब्रेक अप हो चुका होता है इसलिए वो दोनों काम के बारे में ही बाते करते हैं तभी इनवा 11 को बोलता है मैं तुमें कॉल करूंगा अगर मुझे टाइम लगा तो फिर वो वहाँ से जाने लगता है 11 सोचती है कि अगर वो मुझे से प्यार करता है तो मुझे एक बार पीछे मुड़के देखे तो सही फिर इनोवा पीछे मुड़ के देखता है और 11 काफी खुश हो जाती है तब ही हम देखते हैं कि वो दोनों घुमने गए होते हैं ये मूवी यहीं कतम होती है लेकिन उन दोनों की लव स्टोरी सेटसपूल नहीं होती वीडियो पसंद आयो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को सक्सक्राइब